जय हिंद दोस्तों, शैलेश आईटीआई क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा व बेस्ट क्लासेस लेके आ चुका हूं DRDO Ceptam-10 ITI Technician के लिए 100% बेस्ट जनरल साइंस के क्वेश्चन, जो कि ITI Technician के लिए रामबाण साबित होने वाला है। वीडियो का थीम एक आज मैं बता दूं तो रोज़ सुबह सात बजे दस मिनट पच्चीस क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट Selection, यानी कि रोज़ सुबह आप सात बजे यह वीडियो आपको मिल जाएगा, दस मिनट आपको देना, पच्चीस क्वेश्चन आपको मिलेगा और 100% Selection होगा DRDO Ceptam-10 ITI Technician post पे। दोस्तों तो मैं बता दूं यह वीडियो नंबर सात है, इससे पहले ऑलरेडी छः वीडियो अपलोड हो चुके हैं। जो लोग छः वीडियो नहीं देखे हैं एक से छः तक वो लोग देख लें, क्योंकि 100% जनरल साइंस के क्वेश्चन उसमें अपलोड किए गए हैं। दोस्तों सातवां में जो भी फिजिक्स के क्वेश्चन, जनरल साइंस के फिजिक्स चैप्टर से जो भी क्वेश्चन बचे थे वो सब लेके आ चुका हूँ, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आइए मैं डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूँ आपको। पहला क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है जो कि बेस्ट आप तो फिजिक्स के क्वेश्चन आज के लिए रहने वाला है। विद्युत वाहक बल क्या निरूपित करता है? तो विद्युत वाहक बल आप इसमें बता सकते हैं। ऑप्शन ए में दिया है बल, बी में दिया है कार्य, सी में दिया है संवेग, डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत वाहक बल इसमें से मैं बता दूं तो आपका ऑप्शन कार्य यानी कि ऊर्जा वाला या correct answer option B number इसका सही है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए लेके आ चुका हूं, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान निम्नलिखित में से कौन नहीं हो सकता? तो इसका आंसर है आपका न्यूट्रॉन है जो कि नहीं हो सकता। उसके बाद से तीसरा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन आ चुका है। तीसरा क्वेश्चन मैं बता दूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार ध्यान से देखिएगा। दृष्टिकारी एक इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है, इसका प्रयोग किससे परावर्तित करने के लिए किया जाता है? किसे परावर्तित करने के लिए किया जाता है? तो तीसरा का भी ये आंसर सही है, एसी वोल्टता को डीसी वोल्टता में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौथा आ गया है आपके लिए, इसमें मैं बता दूं तो चौथा का इसमें शून्य केल्विन तापमान के पास सीसा और टीन जैसी धातु क्या बन जाते हैं? तो शून्य केल्विन तापमान के पास सीसा और टीन जैसे धातु क्या बन जाते हैं? तो चौथा का आपका आंसर सही है, अतिचालक बन जाते हैं। तो दोस्तों इसी तरह के लेटेस्ट एंड बेस्ट सबसे अच्छा क्वेश्चन के लिए एक बार जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले। अगर अभी तक ना आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंचता रहे। पाँच नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जब एक धातु का तापमान बढ़ता है तो इसकी प्रतिरोध क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है, बढ़ जाती है। प्रतिरोध क्या होती है? बढ़ जाती है। छठवां नंबर का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके सामने आ चुका है, चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? तो चालक का प्रतिरोध दोस्तों इसमें से किसी पर भी निर्भर नहीं करता है। उसके बाद से सातवां नंबर का क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है, जो कि भारत के लिए अत्यंत उपयुक्त अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत किसे माना जाता है? तो 100% बेस्ट क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा है, जो कि अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत के लिए माना जाता है। उसके बाद से नेक्स्ट आपका आठवां नंबर का क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है। नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो आठ नंबर का आपका सी है, नियंत्रित विखंडन के द्वारा। तो ये बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन था। उसके बाद से नेक्स्ट आ चुका है नौ नंबर का क्वेश्चन, सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग सौर कुकर को गर्म करता है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है। क्वेश्चन का इसका आंसर सही है अवरक्त, ये सी नंबर का करेक्ट है। उसके बाद से दस नंबर का क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है इंपॉर्टेंट, सूर्य में ऊर्जा किस प्रक्रिया से पैदा होती है? तो सूर्य में ऊर्जा किस प्रकार से पैदा होती है? तो हाइड्रोजन का संलयन के द्वारा ऊर्जा सूर्य में पैदा होती है। उसके बाद से ग्यारह नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक कटा हुआ हीरा जगमगाहट के साथ चमकता है। जब हीरा कट जाता है तो मान लीजिए हीरा इसमें से कट जाता है तो ये वाला पार्ट है बहुत ही ज़्यादा चमकता है, जगमगाहट इसमें होती है, तो किसके कारण होता है? तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण यह होता है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है बारह नंबर का, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है। तो खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब काल्पनिक व बड़ा होता है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर का आ चुका है, वस्त्र की वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? तो तेरह नंबर का भी डी आंसर सही है, घनत्व तो हम अपरिवर्तित रहेगा। उसके बाद से चौदह नंबर का क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, वायु में ध्वनि का लगभग वेग है। वायु में ध्वनि का लगभग वेग है, तो चौदह नंबर का आपका क्वेश्चन का आंसर है 330 मीटर प्रति सेकेंड। 100% इसको नोट कर लीजिएगा, काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों, बहुत ही वेस्ट क्वेश्चन है, इसको तो नोट जरूर कीजिएगा। उसके बाद से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन मैं लेके आ चुका हूं आपके सामने। पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य होती है? तो बहुत लोग इसको जानते होंगे, काफ़ी बेस्ट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए लाल रंग के लिए यह करेक्ट है। उसके बाद से सोलह नंबर का क्वेश्चन आ चुका है। सोलह नंबर में आपका ध्वनि तीव्रता की डेसिबल में वह अधिकतम सीमा जिस पर जिससे ऊपर व्यक्ति सुन नहीं सकता। तो दोस्तों इसमें बता दूं कि डब्ल्यू एच ओ ने जारी जो गाइडलाइन किया था वह 75 रखा गया था। इससे ज़्यादा पे सुनने पे आप बहरे हो सकते हैं, लेकिन कई जगह आपको मिल जाएगा 85 और 90, तो इसमें आपका 90 वाला सही हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पचासी नहीं तो पंचानवे लूसेंट में ऑलरेडी यह दे रखा है और इसमें पचासी या नब्बे दोनों करेक्ट हो सकता है। तो पचासी मार सकते हैं या तो पंचानवे, दोनों अगर ऑप्शन में है तो पंचानवे आप मारेंगे। उसके बाद से नेक्स्ट मैं बता दूं तो सत्रह नंबर का क्वेश्चन ये आपका है, यदि एक लड़का रफ्तार से बढ़ रही ट्रेन में बैठा हुआ है एवं गेंद हवा में फेंकता है तो क्या होगा? तो सत्रह नंबर का क्वेश्चन आपका सी सही है, गेंद उसके हाथ में गिरेगी। उसके बाद से अठारह नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन क्षयकारी बल है? तो अठारह में देखना है क्षयकारी बल कौन है, तो अठारह का डी नंबर सही है, घर्षण बल है कि जो कि क्षयकारी बल है। उसके बाद से उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, प्रकाश तरंग है, प्रकाश तरंग क्या है? तो अनुप्रस्थ है। उन्नीस का बी आपका करेक्ट आंसर है। उसके बाद से बीस में आपके लिए बेस्ट एंड 100 percent question जो कि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो दोस्तों इसमें होता है एक ल्यूमेन फ्लक्स होता है और एक ल्यूमेन इंटेंसिटी होता है। तो ल्यूमेन फ्लक्स के लिए आपका इसमें प्रयोग होता है ज्योति, जो कि ल्यूमेन फ्लक्स प्रयोग होता है, और उसके बाद से ल्यूमिनेन इंटेंसिटी के लिए आपका कैंडिला प्रयोग होता है। तो ल्यूमेन के लिए फ्लक्स यानी कि ज्योति फ्लक्स का उपयोग होगा। सी इसमें आंसर सही रहने वाला है, आपका सी करेक्ट है। उसके बाद से इक्कीस नंबर का मैं बता दूं तो ट्रांसफर ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं, तो ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं, इसमें बी आंसर आपका सही है, केवल एसी परिपथ में। उसके बाद से 22 नंबर का क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आ चुका है, सूर्य प्रकाश पृथ्वी पर किस माध्यम से पहुंचता है? तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर किस माध्यम से पहुंचता है? तो उष्मा विकिरण के माध्यम से पहुंचता है। बी आंसर इसका सही है। तेईस नंबर का क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैं आपसे इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के daily best questions 100% selection के लिए पाने के लिए। और कमेंट में एक बार ज़रूर बताएं वीडियो के क्वेश्चन आपको कैसे लगे और नेक्स्ट किस पे बनाया जाए ये भी बताएं, कौन सा और सब्जेक्ट चाहते हैं, थ्योरी से या किसी जनरल साइंस से, या कौन से क्वेश्चन चाहते हैं जिसको और लाया जाए आपके लिए ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो सके। दोस्तों तो 23 नंबर का क्वेश्चन का आपका आंसर मैंने बताया था सी इसमें सही है। विद्युत परिपथ में सेफ्टी फ्यूज तार का प्रयोग किया जाता है, तो विद्युत परिपथ में सेफ्टी तार फ्यूज का प्रयोग गलन बिंदु पर किया जाता है। उसके बाद से 24 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, शुष्क सेल में कार्बन की छड़ कार्य करती है, तो शुष्क सेल में कार्बन की छड़ कार्य करती है, तो ऑप्शन ए है आपका करेक्ट, एनोड का, एनोड का कार्य करती है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का और फिजिक्स का मैं बता दूं तो 25 नंबर का क्वेश्चन, जब किसी उदासीन धातु के गोले को धनात्मक रूप से अवशोषित कांच की छड़ के संपर्क में अवशोषित किया जाए तो यह गोला क्या होगा, तो इसमें ए ऑप्शन करेक्ट है, इलेक्ट्रॉन गंवाएगा, तो इसका ये ऑप्शन सही था। और मैं बता दूं दोस्तों तो इसमें वीडियो जो फिजिक्स के 7 वीडियो अपलोड हुए थे पार्ट 1 से लेके part-7 तक, काफ़ी इंपॉर्टेंट 100% Selection के लिए बेस्ट है दोस्तों, और आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, पूरा देखिएगा। 7 वीडियो में आपको ज़्यादा से ज़्यादा 70 से 75 मिनट लगेंगे, लेकिन बहुत सारा आप क्वेश्चन ऐसे पाएंगे जो 100% एग्जाम में पूछे जाते हैं और DRDO Ceptam के लिए काफ़ी यूजफुल होगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।